अब हम आ चुके हैं, has to have, have to have और had to have पे, जब भी किसी sentence में आता है, pass होना चाहिए, जैसे मेरे पास pen होना चाहिए, उसके पास laptop होना चाहिए, आपके पास किताबें होनी चाहिए, आपके पास अच्छी communication skills होनी चाहिए, English में, call centers में apply करने के लिए, तो किसी न किसी के पास कुछ होना चाहिए, इस तरह के sentences को हम already cover कर चुके हैं, और हमने देखा था, should have के साथ हम इने बनाते हैं, ठीक उसी तरह से, जैसे इन sentences को आप should have के साथ बनाते हैं, pass होना चाहिए के लिए, उसी तरह से, आप has to have या have to have के साथ बना सकते हैं, फर्क से इतना है कि जब आप should have के साथ बनाते हैं तो आप ये नहीं देखते कि subject क्या है चाहे वो third person singular हो चाहे कोई plural subject हो कुछ भी हो आप should have का use कर लेते हैं जैसे मानलीजी आपको कहना है कि उसके पास pen होना चाहिए तो आप कह देते हैं या मेरे पास pen होना चाहिए तो कह सकते हैं I should have a pen इन दोनों sentences में आपने देखा यहाँ पर ये subject है third person singular जबकि ये subject है first person singular तो third person singular के अलावा जो भी subject हो चाह आई हो या फिर आपके पास pen होना चाहिए you should have a pen subject कोई भी हो हम should have का use कर लेते हैं पास होना चाहिए के लिए ये बात already हम should के concept में समझ चुके हैं लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा अलग हो जाता है जब subject हो third person singular ऐसे में यूज़ करेंगे has to have has का use तो करते ही third person singular के साथ में ठीक है और उसके अलावा कोई भी subject हो चाहे I, you, we, they कोई भी plural noun हो ऐसे में आपको use करना होता है have to have same sense के लिए यानि कि sentence को आप should have के साथ भी बना सकते हैं और has to have या have to have के साथ भी बना सकते हैं तो अगर मुझे कहना है उसके पास pen होना चाहिए तो मैं ऐसे भी कह सकता हूँ he should have a pen या फिर मैं कह सकता हूँ he has to have a pen तो यहाँ पर मैं कह सकता हूँ has to have लेकिन जब मेरा subject third person singular के अलावा है जैसे I, you, we, they या कोई भी plural noun, pronoun ऐसे में अगर मैं sentence को should have के साथ बनाना चाहता हूँ तो बना सकता हूँ लेकिन अगर इसके साथ इस formation के साथ मुझे बनाना है तो मैं यूज करूँगा have to have तो should have की जग़ा पे मैं क्या कहूँगा have to have I have to have a pen इसी तरह से यहाँ पर भी आपके पास pen होना चाहिए you have to have a pen तो यह topic बहुत ही simple है इसमें कोई confusion नहीं है और मैं आपको बता दूँ जब आप इसके negative बनाते हैं जैसे आपके पास pen नहीं होना चाहिए ऐसे में generally इस formation में आप बनाते ही नहीं है आप कैसे बनाएंगे he should not have a pen I should not have a pen आपके पास pen नहीं होना चाहिए you should not have a pen तो जब आपको negative बनाना है तो आप इस formation का use ना के बराबर देखेंगे कर रहीं नहीं और जब आपको positive sentence बनाना है जहाँ पर not का use नहीं हो रहा है ऐसे में आप should have के अलावा has to have या फिर have to have का use कर सकते है और past की जब बात करें past past होना चाहिए था इसके लिए हमने should के concept में क्या देखा था should have had मान लिजे मुझे कहना है कि उसके पास एक अच्छी job होनी चाहिए थी he should have had a good job ठीक इसी तरह से यहाँ पर should have had की जगह पर मैं use कर सकता हूँ had to have बस इतना सा यह topic है तो जब भी कभी किसी sentence में past होना चाहिए यह past होना चाहिए था आपको कहना है आपके पास वो विकल्प तो ही है जो हम already पढ़ चुके हैं समच चुके हैं ठीक उसी तरह से आपके पास यह विकल्प भी है कुछ और examples के अगर मैं बात करूँ मान लिजे मैं आपसे कहूँ कि हमारे पास कम से कम दो साल का experience होना चाहिए उस company में job के लिए apply करने के लिए तो हमारे पास होना चाहिए हमारे के लिए मैं क्या कहूँँगा we, subject है हम we के साथ में मैं लगा देता हूँ क्योंकि हमारे पास होना चाहिए we should have at least two years experience to apply for a job in that company इस बात को पहले मैं लिख देता हूँ we should have हमारे पास होना चाहिए कम से कम at least two years experience दो साल का experience to apply apply करने के लिए job के लिए in that company उस company में उस company में job के लिए apply करने के लिए हमारे पास कम से कम दो साल का experience होना चाहिए pass होना चाहिए आ गया तो मैंने should have का use कर लिया अब अगर मैं चाहूँ तो इस should have की जगा पे मैं we have to have we have to have at least two years experience to apply for a job in that company तो मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर कुछ भी difficult है मान लिजे मैं कहूँ कि उसके पास कुछ नहीं था उसके पास कम से कम कुछ तो होना चाहिए था उसके पास कुछ नहीं था he had nothing ये बात तो simple है he had nothing उसके पास कम से कम कुछ तो होना चाहिए था तब तो मैं उसकी बात सुनता He should have had at least something to speak ठीक है तो should have had की जगा पे जो हम अलड़ी पहले भी पढ़ चुके है should have had पास होना चाहिए था कि जगा पे मैं क्या कह सकता हूँ had to have He had to have उसके पास होना चाहिए था at least something कम से कम कुछ तो बोलने के लिए to speak अच्छा आप में से कितने ये जानते हैं कि चाहिए जब किसी sentence में आता है चाहिए तो चाहिए के लिए हम should का भी यूज़ करते हैं must का भी यूज़ करते हैं और modal verb ought का भी यूज़ करते हैं और ought के बाद हमेशा to का भी यूज़ किया जाता है simple मान लिजिए कोई sentence है उसे वहाँ जाना चाहिए he should go there या फिर he must go there या फिर he ought to go there तीनों ही तरीकों से इस sentence को अगर हम बनाएं तो कुछ भी गलत नहीं है ये बास सही है कि थोड़ा सा फर्क हो जाता है should, must या ought में फर्क ही हो जाता है कि must का use आप generally तब करते हैं जब कोई काम बहुत जरूरी है जैसे आपको वहाँ जरूर जाना चाहिए ये वाला sense आ जाए और ought का use आप तब करते हैं जब कोई ideal condition हो चाहिए तो हम कह रहे हैं लेकिन ideal condition बिल्कुल others situation में ideal condition का मतलब क्या है जैसे मानली जी मैं आपसे कहूँ कि हर किसी को सच बोलना चाहिए तो ये बात सही है हर किसी को सच ही बोलना चाहिए लेकिन बोलता नहीं है वो एक अलग matter है लेकिन हर वेक्ति को हर किसी को सच बोलना चाहिए ये एक ideal बात है एक others बात है तो ideally यहाँ पर ought का यूज़ करना जादा बहतर है हलागि ऐसा कोई इसका thumb rule नहीं है क्योंकि बहुत सारी चीज़ है मान लिजे मैं कहता हूँ he ought to go there उसे वहाँ जाना चाहिए मान लिजे किसी के father hospital में admit है तो क्या उसका फर्ज नहीं है कि उसको वहाँ जाना चाहिए तो ऐसे मैं ought to go कहना गलत तो नहीं है सही है यह sentence और अगर मैं कहूँ कि आपको उसे वहाँ जरूर जाना चाहिए मैंने कहा उसे वहाँ जाना चाहिए उसके papa hospital में है उसे वहाँ जाना चाहिए तो understood है कि भली मैं नहीं कह रहा हूँ कि जरूर जाना चाहिए लेकिन फिर भी मत्तब तो यही है कि जाना ही चाहिए तो ऐसे में must का use भी गलत नहीं है और केवल अगर मैं should का use करना हूँ तो क्या गलत है He should go there, simple तो ideally चाहिए के लिए आप किसी कभी use कर सकते हैं यह बात अलग है कि सबसे जादा use होता है should और जब थोड़ा सा जरूरी हो ऐसे में must तो जब हम कहते हैं कि हर किसी को सच बोलना चाहिए तो ऐसे में everyone ought to speak the truth वैसे मैं आपको बता रहा हूँ कि ideal condition में ought to का use करते हैं लेकिन ऐसा कुछ नहीं है जब आप English बोलते हैं conversations में और ought to का use बहुत कम आप देखते हैं आप should का use करने कोई problem नहीं है ठीक है और अगर आपको थोड़ा जरूरी लगता हो तो ठीक है कर लिजिए must का use everyone must speak the truth बोलना ही चाहिए सच यह जरूर बोलना चाहिए तो modal verbs में आपने has to have, have to have इनका use देखा पास होना चाहिए के लिए बिल्कुल वैसे ही जैसे हम should have का use कर लेते हैं और had to have का use बिल्कुल वैसे जैसे should have, had का use करते हैं जो कि हमने should में सीखा था और हमने ये भी देखा कि must का भी use कर सकते हैं, or to का भी use कर सकते हैं थोड़ा ज़्यादा जरूरी लगे तो must का use कर लिजिए और अगर ideal condition वाली बात होती है तो or to का use कर लिजिए हलाकि ऐसा कुछ नहीं है आप तीनों में से किसी का भी use कर सकते हैं, कोई problem नहीं है सबसे ज़्यादा use होता है should और must और to का use बहुत ही limited होता है पर आपको पता होना चाहिए अब हम ज़रा बात करते हैं shell की आप में से कितने लोग ये जानते हैं कि shell का use अब modal verb की तरह होता है चाहिए के sense में आप अकसर देखेंगे इस sense में भी देखेंगे, अभी मैं आपको example बताता हूँ और किस तरह के sentences में, generally interrogative sentences में interrogative मतलब प्रश्ण बाचक, जहाँ पर कोई प्रश्ण पुछा गया हो जैसे मान लिजे मुझे कहना है कि क्या मुझे वहाँ जाना चाहिए इस बात को मैं should के साथ कैसे कह सकता हूँ should I go there बिल्कुल उसी तरह से चाहिए के लिए interrogative sentence है चुकी है यहाँ पर should की जगह पर आप अकसर shell का use भी पाएंगे should I go there क्या मुझे जाना चाहिए क्या राहूल को मुझे बात करनी चाहिए क्या राहूल को मुझे से बात करनी चाहिए should राहूल talk to me यहाँ पर भी should की जगह पर आप कह सकते है shall राहूल talk to me simple तो shell का use as a modal verb चाहिए के sense में ऐक तरीका यह है और दूसरा उन वाली जो मैं बात कर रहा हूँ जैसे क्या मैं जाऊं? क्या मैं उसके साथ खेलूं? क्या मैं उसके साथ बात करूं? तो ये उन आ रहा है इसलिए मैं कहा रहा हूँ कि उन वाले sentences में shall का use क्या मैं उससे बात करूं? इसके लिए shall I talk to him? क्या मैं शाम को आपको call करूँ करूँ उँ आ गया न shall I call you in the evening हलकिन sentences में shall की जगह पर आप do का भी use कर सकते हैं ये भी बड़ा interesting है shall की जगह पर उँ वाले sentences में आप do का भी use कर सकते हैं इस बात को भी आपको notes में अपने लिखना है do I talk to him या shall I talk to him क्या मैं उससे बात करूँ यही sense निकलेगा उसी तरह से यहाँ पर shall I call you in the evening क्या मैं आपको शाम को call करूँ या फिर do I call you in the evening क्या मैं आपको शाम को call करूँ मैं वहाँ क्यों ना जाऊँ मैं वहाँ क्यों ना जाऊँ क्यों के लिए why उसके बाद modal verb आईगी जो भी auxiliary verb होती है जैसे मैं shell का use कर रहा हूँ और जैसा मैं आपको बता है shell की जगह पे आप क्या कह सकते है do मैं किस किस से मिलूँ कैसे बनाएंगे सोचिए sentence को किस किस से यहां पर भी आप shell की जगह पे do का use कर सकते है who all shall I meet या who all do I meet और who की जगह पे आप whom का भी उसकर सकते है तो English की एक खासियत है कि बहुत सारी चीज़ें होती है एक ही sentence को बनाने के कई तरीके निकल जाते हैं है न तो जितना भी cover किया बहुत easy था इस सभी के notes आपको मिलेंगे मेरी website पे www.spokenenglish.guru device videos plus notes इस पे आप जाईएगा आज की ये सारे notes आपको वहाँ पर मिलेंगे तो ये जो चोटी चोटी चीज़े हमने cover की मुझे उमीद है आपको समझ में आई होंगी और पहले हम modal verbs को पूरा complete करेंगे और उसके बाद हम practice भी करेंगे practice के लिए मैं आपको बताऊंगा sentences कहाँ पर available है कैसे आप practice कर सकते हैं तो जितना practice करेंगे उतना perfection आएगा simple sentences, tenses, modal verbs बहुत ही important topic हैं इसलिए धीरे धीरे करके हमें इनको clear करना है practice के साथ साथ तो फिलाल आज के लिए यहीं तक अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को like करिएगा share करिएगा और comments में बताइएगा कैसा लगा, मिलते हैं next video lecture में तब तक लिए take care, goodbye